अभी क्या है कि गर्मी का मौसम आ गया है और ऐसे में क्या होता है कि हम अपने फ़ोन को थोड़ा-सा भी यूज़ कर लेते हैं तो हमारा फ़ोन पूरा आग का बबूला बन जाता है। मतलब इतना ज़्यादा हीट हो जाता है कि हमारा जो फ़ोन है वो फटने का भी डर रहता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन में सिर्फ तीन सेटिंग कर कर और अपने फ़ोन को हीट होने से कैसे बचा सकते हो। गर्मी का दिन है तो हीट होना लाजमी है, लेकिन आज मैं आपको जो सेटिंग बताऊंगा बस उस सेटिंग को कर कर अपने फ़ोन को हीट होने से बचा सकते हो। कौन कौन सा सेटिंग है, वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए हुए, और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब चलिए मैं आपको वो तीनों सेटिंग बता देता हूं। तो सबसे पहला जो सेटिंग है तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपने फोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पर मैंने अपने फोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है, ये जो कॉर्नर में प्रोफाइल होता है बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसके नीचे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, बस आपको क्या करना है, इस सेटिंग पर क्लिक कर कर इसे ओपन कर लेना है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है नेटवर्क प्रेफरेंस। ठीक है, यहाँ पर नेटवर्क प्रेफरेंस है, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ऑटो अपडेट ऐप्स। ठीक है, यहाँ पर ये सेटिंग कई लोगों को पता होगा, लेकिन आगे का जो दो सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूं उसे आप ध्यान से देखना। ठीक है, यहाँ पर बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। ऐसे में क्या होगा कि जितना जब तक गर्मी का मौसम है तब तक आपका जो फोन है वो ऑटोमेटिक अपडेट नहीं करेगा। जैसे कि क्या होता है कि दिन प्रतिदिन कोई ना कोई एप्लीकेशन का अपडेट आते रहता है, ऐसे में आपका फोन जो है वो उसे एनालाइज कर कर और उसे अपडेट करने लगता है, तो आपके फोन पर प्रोसेसर पर जो है वो लोड पड़ता है और आपका फोन जो है वो हीट होने लगता है। वैसे तो आपका फोन ठंडी के मौसम में भी हीट होता है, लेकिन उस वक्त पता नहीं चल पाता है, लेकिन गर्मी में आप इसे ऑन कर कर ही रखना। डोंट ऑटो अपडेट जो है, या सॉरी ये नहीं, यहाँ पर डोंट ऑटो अपडेट जो है वो इसे ऑन कर कर ही रखना। ठीक है, अब यहाँ पर आपको जो दूसरा सेटिंग करना है बस इसे कट कर देंगे। अब दूसरा जो सेटिंग करना है यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको अपने फोन का सेटिंग ओपन कर लेना होगा। करने के बाद यहाँ पर आपको आ जाना है लोकेशन पर। यहाँ पर जो लोकेशन आप देख रहे हो सेटिंग, बस आपको लोकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसी लोकेशन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर लोकेशन सर्विस, यहाँ पर लोकेशन सर्विस जो देख रहे हो, बस आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करोगे दो सेटिंग आपको मिलेगा यहाँ पर, ये एक सेटिंग हो गया और एक यहाँ पर ये सेटिंग हो गया, वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग। बस आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे बंद कर देना है। अब इसे मैंने बंद क्यों करवाया ये जान लीजिए। जैसे कि होता क्या है कि अगर आप कहीं मार्केट वगैरह में जाते हो, अगर किसी पब्लिक प्लेस पर जाते हो, तो ऐसे में क्या होता है कि किसी का हॉटस्पॉट अगर ऑन रहता है तो आपका जो फोन है वो स्कैन करने लगता है किसका हॉटस्पॉट ऑन है, पूरी तरह से स्कैन करने लगेगा, मतलब अपनी ओर से पूरा जी जान लगाता है।
उसी तरह से यहाँ पर ब्लूटूथ स्कैनिंग भी है। ऐसे में क्या होता है कि आपका जो ब्लूटूथ ब्लूटूथ है वो अगल बगल के जो पब्लिक प्लेस पे जाओगे, अगल बगल के फोन को जो वो स्कैन करने लगता है। ऐसे में क्या होता है कि आपके फोन के प्रोसेसर पर काफी ज्यादा लोड पड़ता है। तो लोड तो पड़ता है ठंडी के मौसम में भी, मैंने जैसा कि आपको आगे भी बताया, वैसे तो लोड पड़ता है ठंडी के मौसम में, लेकिन गर्मी के दिन में इन सभी सेटिंग को बंद कर रखना चाहिए ताकि आपका जो फोन है वो हीट ना हो, ठीक है। तो ये मैंने सेटिंग बंद कर दिया। अब यहाँ पर तीसरा जो सेटिंग है दोस्तों वो सीख लो। तीसरा सेटिंग क्या है, सबसे पहले आपको आना है डेवलपर ऑप्शन में। अब जिसे पता नहीं है डेवलपर ऑप्शन एनेबल कैसे करते हैं उनको मैं बता देता हूं। सबसे पहले आना है अबाउट फोन में, यहाँ पर देखिए डेवलपर ऑप्शन एनेबल करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको आ जाना है सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन। यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन है बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर बिल्ड नंबर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर बस इस पर आपको सात बार क्लिक करना है। सात बार जैसे आप क्लिक करोगे आपके फोन में डेवलपर ऑप्शन जो वो एनेबल हो जाएगा। बस इस सिंपल इसे बैक कर देंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो मेरे फोन में डेवलपर ऑप्शन ऑलरेडी है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, सिंपल डेवलपर ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर ओपन कर लेंगे। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे, ठीक है, यहाँ पर नीचे आएंगे। नया नया फोन में डेवलपर ऑप्शन एनेबल करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिक नहीं रहता है। जो पुराना जिनको पता है वो एनेबल कर कर रखते हैं डेवलपर ऑप्शन को। तो यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ और मैं आपको वो सेटिंग बता देता हूँ कि कौन सा है। वो सेटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो आपने कर लिया तो आपका जो फोन है वो बिल्कुल ही हीट नहीं करेगा। यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है। यहाँ पर देखिए ये सेटिंग जो आप देख रहे हो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये सारा जो डेवलपर ऑप्शन के सेटिंग है ना वो सारा फोन में एक जगह पर रहता है, सारा कुछ बराबर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना ध्यान दे देना। और उसके बाद यहाँ पर बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर एट मोस्ट वन प्रोसेस है ना, ये जो आप देख रहे हो एट मोस्ट वन प्रोसेस, बस आपको इसे टिक कर देना है। इसे टिक करने के बाद क्या होगा कि आपके फोन में बैकग्राउंड में जो भी सारा एप्लीकेशन ओपन रहता है वो सारे एप्लीकेशन को ये प्रोसेस नहीं करेगा। सिर्फ जो आप यूज कर रहे हो अभी फिलहाल, जैसे मैं अपनी अपने फोन में अभी सेटिंग को ओपन कर किया हूं तो ये सिर्फ उसी को प्रोसेस कर रहा है, बाकी सारा जो एप्लीकेशन है ये सारा बंद है, समझ लो एक तरह से ये बंद है, ठीक है। सिर्फ एक एप्लीकेशन को ये प्रोसेस कर रहा है, पूरा जो है वो आ, मतलब कर रहा है, ठीक है, सारा कुछ काम कर रहा है। तो इस तरह से आप इन तीनों सेटिंग को कर कर और अपने फोन को ना के बराबर जो है हीट करवा सकते हो, मतलब कि जो गर्म होता है वो ना के बराबर होगा, ठीक है। ये तीनों सिर्फ सेटिंग अपने फोन में आप कर लेना। कैसा लगा ये सेटिंग मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हुआ तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।